नमस्कार, मेरा नाम है Ravi Yadav और मैं आप सभी को प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ा रहा हूँ। हड़प्पा सभ्यता बच्चों हमने पढ़ लिया है, वैदिक सभ्यता भी पढ़ लिया है, बहुत बेहतरीन ढंग से आपको पढ़ाया जा रहा है। और इसके अलावा हमने जैन धर्म, बौद्ध धर्म पढ़ लिया है। और आज के इस वीडियो में mahajanpad kaal हम शुरू करने वाले हैं। सोलह महाजनपद हमारे भारत में हुए हैं। इन सोलह के सोलह महाजनपदों में जो सबसे इंपॉर्टेंट मगध साम्राज्य रहा है, फाइनली हम उसी पर आएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम कुछ बेसिक जानकारी आपको दे देते हैं कि mahajanpad kaal क्या है, महाजनपद क्या होते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको बता दूं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। देखिए, अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी की, चाहे पुलिस कांस्टेबल की भी तैयारी कर रहे हैं ना, तो ये जो नोट्स हैं आपके लिए ब्रह्मास्त्र साबित होगा कि 25 से 30 वर्षों के अंदर जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इस 25 से 30 वर्षों के अंदर जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं ना, उन्हीं को फैक्चुअल रूप में, थ्योरी रूप में प्रेजेंट किया जा रहा है। एक बार आप पढ़िए, आपको खुद ही एहसास हो जाएगा, ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। तो बच्चों, हमारा चैप्टर का नाम आज है मगध साम्राज्य का उदय कैसे हुआ और उससे पहले mahajanpad kaal क्या है वो हम समझते हैं। mahajanpad kaal जो समझ में आपको अच्छे से तब आ पाएगा अगर आपको ये सब चीज़ें आती होंगी। आपने वैदिक सभ्यता पढ़ लिया है अच्छे से, उसमें मैंने आपको क्या बताया था, कबीले के बारे में बताया था ना, कबीला। मैंने ये पढ़ाया था कि भैया जो आर्य भारत में आए थे, आर्य लोगों का भारत में आगमन हुआ था, वो कबीले के रूप में हुआ था। कबीला क्या था वो समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले आप जानते हैं कि समाज की सबसे जो छोटी इकाई है प्रशासन करने की, वो परिवार है, कुल है। कई सारे परिवारों को मिलाकर ग्राम बनता है। ग्राम क्या है? कई सारे परिवारों का समूह। आज भी देख लीजिए गांव क्या है, कई सारे परिवारों का समूह है, ठीक है। और कई सारे गांव का जो समूह होता है उसे विश कहा जाता है। जैसे देख लीजिए ब्लॉक, ब्लॉक के अंदर कई सारे गांव होंगे, कई सारे गांव का ग्रुप है, ठीक है। और वैसे ही विश है, विश कई सारे विश का जो ग्रुप है वो कबीला कहलाते हैं या जन कहलाते हैं। तो इसी रूप में भारत के अंदर एंटर हुए थे हमारे आर्य। कबीले को क्या कहते हैं? जन। जब वो भारत में रहने लग गए तो कई सारे कबीले धीरे धीरे आपस में मिलकर और बड़े एक क्षेत्र का निर्माण करने लग गए, जिसे कहा गया जनपद, जिसे कहा गया जनपद। जनपद आज जो जिला है, और कई सारे जनपदों को मिला दिया जाए तो ये कहलाते हैं महाजनपद। जैसे राज्य, आज राज्य है। तो 600 ईसा पूर्व की मैं बात करूं भैया, हमारा जो देश था, हमारा पूरा भारत, ये 16 महाजनपदों में बटा हुआ था 600 ईसा पूर्व के आसपास।
ये सोलह महाजनपद थे। ये तस्वीर में आप देख रहे हैं, मैप देख रहे हैं ना, मुख्य तौर पर उत्तर भारत वाला ही क्षेत्र, दक्षिण में एक महाजनपद है, लेकिन आपको याद केवल मगध साम्राज्य ही याद रखना है, मगध जब महाजनपद के बारे में ही याद रखना है। वैसे तो सारी डिटेल मैंने एक लिस्ट में बना दी है, लेकिन उससे पहले दो चीज़ें और महत्वपूर्ण हैं कि कहाँ से हमें जानकारी मिली है कि भारत में 600 ईसा पूर्व के आसपास 16 महाजनपद थे। 16 महाजनपदों में भारत बटा हुआ था। ये हमें बौद्ध ग्रंथ और जैन ग्रंथ दोनों से ये जानकारी मिलती है। जैन ग्रंथ जो भगवती सूत्र है, इससे हमें जानकारी मिलती है, और बौद्ध ग्रंथ जो अंगुत्तर निकाय, इससे हमें जानकारी मिलती है। इनमें जिक्र किया गया है। अब ये देखिए 16 महाजनपदों को एक लिस्ट में मैंने लिखा हुआ है, उनकी एक राजधानी भी थी, वो भी मैंने बताया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर काशी, काशी की राजधानी वाराणसी, कौशल श्रावस्ती, ये भैया श्रावस्ती वही है जहां पर सबसे ज्यादा उपदेश दिया है गौतम बुद्ध ने। अंग देश की राजधानी चंपा, मगध ये इंपॉर्टेंट है। राजगृह या गिरिव्रज जो दक्षिण बिहार का इलाका है वो इसकी राजधानी था। पांचाल, ये पांचाल इसलिए इंपॉर्टेंट हो जा रहा है क्योंकि जब शुरुआत में 16 महाजनपदों का उदय हुआ सबसे पावरफुल पांचाल था, लेकिन धीरे धीरे पावर इसकी कम होती गई, पावर मगध में बढ़ती गई और मगध ने इन सारे महाजनपदों को अपने में विलीन कर लिया। तो हम डायरेक्ट आते हैं मगध पे, डायरेक्ट हम बात करेंगे बच्चों मगध की। देखिए ये है मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य राजगृह जिसकी राजधानी। अब पढ़ना क्या है इसमें, मगध साम्राज्य के अंदर कितने वंश हुए हैं वो समझने का आपको प्रयास करना है। हर्यक वंश से शुरुआत होती है, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश। जब ये समय चल रहा था और धीरे धीरे साम्राज्य विस्तार हो रहे थे और उसी तरफ भारत के उत्तर पश्चिम वाले इलाके पर आक्रमण होना शुरू हो गया। किसका? ईरानी और यूनानी आक्रमण। तो ईरानी आक्रमण भी आपको पढ़ना है और यूनानी आक्रमण भी पढ़ना है। यूनानी आक्रमण किसके बाद? हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश को पढ़ने के बाद मौर्य वंश पर डायरेक्ट नहीं हम आएंगे, हम चलेंगे ईरानी और यूनानी जो विदेशी थे इनका आक्रमण, ठीक है। फिर हम आएंगे मौर्य वंश, फिर उसके बाद शुंग वंश, कर्ण वंश, आंध्र सातवाहन वंश, सबकी हम बात करेंगे। तो अभी फिलहाल हम शुरू करने वाले हैं हर्यक वंश के बारे में।
हर्यक वंश को पृतहंता वंश भी कहते हैं बच्चों, क्योंकि हर्यक वंश में ज्यादातर जो शासक हुए हैं इन्होंने अपने पिता की हत्या करने के बाद, पिता की हत्या करने के बाद ही गद्दी हासिल की है, इसलिए इसे पृतहंता वंश भी कह देते हैं। संस्थापक कौन है? बिंबिसार। संस्थापक बिंबिसार है। अब टाइम पीरियड तो एग्जाम पॉइंट व्यू से जरूरी नहीं है, लेकिन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जा रहा है क्योंकि आपको एक एहसास हो जाए किस समय की बात हो रही है, कुछ हवा में ना हो, सब सीरियल वाइज आपको पढ़ना है, इस कारण से दिमाग में रख सकते हैं। 544 ईसा पूर्व से 414 ईसा, ईसा पूर्व, ये टाइम पीरियड रहा है हर्यक वंश का। हर्यक वंश के जो संस्थापक हैं ये बिंबिसार हैं। हर्यक वंश के संस्थापक कौन है? बिंबिसार। 544 ईसा पूर्व से चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक इनका टाइम पीरियड रहा। ये अलग मिजाज के शासक थे। इन्होंने तलवार की दम पे साम्राज्य का विस्तार नहीं किया, इन्होंने दिमाग लगाया और शादी वैवाहिक संबंध बनाकर साम्राज्य का विस्तार किया, लोगों की हेल्प कर कर, लोगों का इन द सेंस जो महाजनपद थे इनके पड़ोसी, उनकी हेल्प करने के बाद उनके साम्राज्य को गिफ्ट में लिया। तो देखिए वैवाहिक संबंध के द्वारा अपने ये वंश का विस्तार करने वाले शासक हर्यक वंश में कौन हुए हैं? बिंबिसार हुए हैं। बिंबिसार। अब बिंबिसार ने एक काम बहुत अच्छा किया था। देखिए अवंती जो महाजनपद है, अवंती के राजा थे चंड प्रघोत। अवंती के राजा चंड प्रघोत, ये बहुत बीमार पड़ गए, इनको पीलिया हो गया था, इनको पीलिया हो गया था। तो इनकी सहायता करने के लिए बिंबिसार ने अपना एक डॉक्टर इनके दरबार में भेज दिया। साफ दिखाई दे रहा है? चलिए ठीक है। अब देखिए राजगृह नामक नगर की स्थापना किसने की है? हर्यक वंश के शासक बिंबिसार ने की है। हर्यक वंश के शासक बिंबिसार ने की है, ठीक है। और इसके अलावा अंग, जो अंग देश है, अंग महाजनपद है, अंग देश के जो राजा थे ब्रह्मादत्त, इनको हराया और इनका साम्राज्य अपने में विलीन कर लिया। मगध साम्राज्य और बड़ा हो गया, मगध साम्राज्य और बड़ा हो गया। अब इसके बाद आपको याद रखना है हर्यक वंश में अगले शासक हैं अजात शत्रु। इनका टाइम पीरियड चार सौ बानवे ईसा पूर्व से 460 ईसा पूर्व है। अब इन्होंने क्या किया, इनके टाइम पीरियड पर जो काशी है जिसकी राजधानी बनारस थी, वज्जी जिसकी राजधानी वैशाली, इसको मगध में मिला दिया। आपको समझ में आ रहा होगा कि मगध इतना पावरफुल क्यों है, क्योंकि आसपास के जो महाजनपद हैं इन सबको जीतता चला गया।
ठीक है, गौतम बुद्ध को जो महापरिनिर्वाण हुआ था का, आपका कुशीनगर में, जो अंतिम सांस इन्होंने ली थी, वो कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, आप जानते हैं, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। उस समय अगर पूछ लिया जाए शासक कौन था हर्यक वंश का, तो अजात शत्रु, अजात शत्रु याद रख लेंगे आसानी से। और इसके अलावा प्रथम बौद्ध संगति भी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। गौतम बुद्ध को जब महापरिनिर्वाण हुआ, उनकी जो शिक्षाएं हैं उनको एक साहित्य के रूप में, एक ग्रंथ के रूप में इकट्ठा करने के लिए चार बौद्ध संगतियां हुई, चार बौद्ध सभाएं हुई। पहली बौद्ध सभा जो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, उस समय शासक अजात शत्रु ही था। तो अजात शत्रु ने ही, अजात शत्रु ने ही होस्ट किया था। भैया ये सभा क्या थी? इस सभा के अंदर बहुत सारे जो बौद्ध भिक्षु थे उनको आना था, तो उनके लिए रहने की व्यवस्था, खाने पीने की व्यवस्था कौन करेगा? कोई एक बहुत अमीर आदमी कह सक, कर सकता है। तो उस समय जो राजा थे अजात शत्रु, इन्होंने ही सारा खर्चा वहन किया था, इन्होंने ही होस्ट किया था, स्पॉन्सर किया था, आज की भाषा में आप समझ सकते हैं। अजात शत्रु के बाद जो शासक आपको पढ़ना है हर्यक वंश में उदायन, उदायन 460 ईसा पूर्व से 444 ईसा पूर्व। मैंने पहले ही बता दिया, टाइम पीरियड आपको रटना नहीं है, बस एक समझ के लिए मैं बता रहा हूं। अजात शत्रु के बाद उदायन, बिंबिसार, अजात शत्रु, उदायन, ये नाम याद रख लीजिए। ये पाटलिपुत्र है, ये पाटलिपुत्र, हमारे टाइपराइटर ने गलती कर दी, पतीलीपुत्र लिख दिया, ये पाटलिपुत्र है। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की और उसको अपनी राजधानी किसने बनाया? तो ये उदायन थे, ये उदायन थे। उदायन ने ही पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया। इससे पहले राजधानी क्या थी? राजगृह थी या गिरिव्रज जिसको कहते हैं। अब ये राजधानी क्या बन गई? पाटलिपुत्र बन गई, पाटलिपुत्र। अब उदायन के बाद इनके तीन पुत्र समय समय पर शासक बने, जैसे अनिरुद्ध, मुंडक, नागदशक, ये शासक बने। लेकिन बाद में ये वंश इतना कमजोर हो गया और लोगों को इतना परेशानी होने लग गई कि इस वंश को समाप्त कर दिया गया और एक नए शासक को गद्दी पर बैठा दिया गया। उनका नाम था शिशुनाग, उनका नाम था शिशुनाग। ये शिशुनाग कौन थे? ये शिशुनाग कौन थे? ये भैया हर्यक वंश में ही एक सेनापति थे, एक योग्य सेनापति थे, इन्हीं को अगला शासक बना दिया गया और इस प्रकार हर्यक वंश समाप्त हो गया और आगे से शिशुनाग वंश की स्थापना हो गई। शिशुनाग वंश के संस्थापक कौन है? खुद शिशुनाग है।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम शिशुनाग वंश और नंद वंश के बारे में पढ़ लेंगे, फिर हम जो विदेशी आक्रमण हुए थे ईरानी और यूनानी के, वो कंप्लीट करवाएँगे। तो हम आपसे मुलाकात करेंगे अगले एपिसोड में, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको सब देना चाह रहा हूँ। आप इस class notes की डिमांड कर रहे हैं तो ये class notes कहाँ पर मिलेंगे? shri education हमारी एप्लीकेशन है, shri education हमारी एप्लीकेशन है, या हमारा कॉन्टैक्ट नंबर seven triple eight double seven four two four five है। इस पर भी कांटेक्ट करके आप कंप्लीट जीएस के class notes पा सकते हैं, बहुत बेहतरीन class notes पा सकते हैं। तो हम आपसे मुलाकात करेंगे बच्चों अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।